इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अपनी प्रगती में किसी भी प्रकार का आपके द्वारा बूल गए सब्ध नुकसान ना करें। वाभाई का सुख बहुत कुछ आपको आज प्राप्त होने वाला है, मगर आपको अपनी वानी पर सहीम रखना है। आज का भागशाली अंक आपका 22 रहेगा, आज का लखी रंग सुनाता रहेगा। आज का उपाई कर्ज मुक्ती के लिए आपको रिण मुक्ती खनेस इस तुरुत का पाठ चरूर करना चाहिए। और आज से एक नियम बना के करना चाहिए। और अब आई हम बात करते हैं ब्राशवरासी वाले शभी दर्शकों के लिए। आज अपने सीनियर्स लोगों के साथ सामझेश बैठा करके काम करें। आपके लिए काफी ठीक रहे है। गरलू शांति और सत्भाव बहाल करना अब आपके हात्मी है। इसलिए आप अपने परिवार को समय दीजिए। आज का भागशाली अंक है अठारा और आज का लकी रंग है कुलाग। आज का उपाय आज आपको मंगदल स्त्रोत के पाठ करने हैं। जिससे कि आपके मान और सम्मान वैभाव का विस्तार होगे। और आज हम बात करते हैं मेथुन रासी वाले शभी दर्शकों के। आज का लाकरों को उनके अतक प्रियासों के लिए पहचान प्राप्त होगी। आज नए मेहमानों के साथ अच्छा समय आपका निकलेगा। कई रिस्तारों से मुलाकात होने के सर्योंग बन रहे है। आज का भागशाली अंक च्छह रहेगा। आज का लकी रंग कौफी रहेगा। आज का उपाए, आज आपको रामरक्षा इस्तरोत की पाट करना बहुत लाप्रद रहेगा। और वाई हम बात करते हैं करक्रासी वाले शभी अर्श्ट। आज आपको किसी पर बहुत जादा विश्वास नहीं करना चाहे रहेगा। आपको नुक्सान अवश्य हो सकता है। आज एक अच्छी खवर पूरे घर को खुशी देने वाली रहेगी। आज का लकी नमबर पंदरा रहेगा। आज का लकी दन सफेद रहे। आज का उपाए, आज आपको किसी भी अमिस्ठान के लिए अंगारक सुथ का सैविधी पाट करना चाहिए। और आप बात करते हैं सिंग रासी वाले शभी दर्शकों के। आज आप अपने व्यक्तित्वा में एक अलग ही तरकी उर्जा संचार देखेंगे। और अपने लक्ष की फ्राप्तिक लिए अग्रसर रहेंगे। माता-पिता का मार्दशन समतारी पूर्ण निन लिने में बहुत मदद करें। आज का लकी नंबर साथ रहेगा, आज का लकी रंग की सिर रहे। यदि आप कर्ष से परशान हैं, तो बहरवस्त्रोत की बढ़ करें। व्यदिक प्रह्मण दोरा करना अवश्यलावों। अब भात करते हैं कन्या रासी वाले शभी तर्शन। आज व्यवसाइक लक्षासिल करने के लिए आपको कड़ा संगर्श करना पड़ सकता है। पारिवारिक लोगों से आपस में विवाद ना करें। आपसी समझ के साथ व्यवहर रखें। आज का लकी नंबर नो रहेगा, आज का लकी नंग फिर्ट रहेगा। आज का उपारे आज राम चंद्रवशी द्वारा रचित रेण मोचन इस्त्रोत का विनियो करन्यास रदयन्यास ध्यान सहीत पार्ट करना आपके लिए बहुत ठीक नहेगा। और अब आई हम बात करते हैं तुलारासी वाले सभी दर्श कुटें। आपके तैनिक आयमे व्रदी के लिए आज बहुत अच्छा समय है। परिवार के स्तती सामाने रहेंगी सुक्षांती बनी रहेंगी। चुनावी मुद्द बहस करते हैं आपको बहुत ज्यादा नहीं बोलना चाहिए। आज का लकी नमर साथ रहेगा। आज का लकी क्रीम रहेगा। और आज आपको स्री नर्सन इस्तरोत के पाट करना शुक है। अब बात करते हैं प्रश्चिक रासी वाले लोगों के आज कारेशतल पर किसी के विरोत सामना पढ़ना पढ़ सकता है। आपके परिवार में गलत सही है। उसको कहने के इमत आज आपको जुटानी पढ़ेगी। आज का लकी नमर 11 रहेगा। आज का लकी नंग सुना ना देगा। और रामाण के आज मास पराण का एक पराण शुरू करना आपके लिए बहुत उप्यूत रहेगा। और आप बात करते हैं धनुराजी वाले सभी तर्जबूत लिए। अपनी कारिशन में बदलाव के लिए आपको विचार करना चाहिए। लक्स के प्राप्टी तमी संभव है। कुछ लोगों के पारिभारिक जीवन में जो भी उतल पुतल चल रहा है। उसमें गुश्य का यूगदान पर नियंतर लखियेगा। आज का लखी नमर नो रहेगा। आज का लखी रंग क्रीम रहे। और कर्ज से मुक्ती पाने के लिए स्रेशुक्त का पाट करना आपकले उप्युप्त रहेगा। और अब बात करते हैं मकर रासी वाले समहीं तर्सक्ते हैं। क्यादियर में बदलाओ कि समावनों को खोजने वाले के लिए आज का दिन बहुत शुब है। आज प्रेंट जीवन बहतर रहेगा। शुब्त आहर लेने का प्रियास करने जिससे आपका स्वास ठीक रहेगा। आज का लखी नुबर चार रहेगा। आज का लखी रंग नीला रहे। और धनके कमी महसूश कर रहे हैं। कर्ज हो रहा है। आज का लखी नंबर 30 रहेगा, आज का लखी नंबर 30 रहेगा। और धनके कमी महसूश करते हैं। तो आज आपको प्रोशुट का सोलेपाट करना चाहिए। परसी क्रम में भात करते हैं मेन रासी वाले शभी तर्शकुट। आज वास्तुर कला सिपिंग बैप डिजाइनी विदेश्य नौकरी के अवस्मों को हंसिल करने में सफलता मिलने का पूर्ण सहीव बनता है। आज का लखी दमर पांच रहेगा, आज का लखी दमर पीला रहेगा। आज कर से मुक्ति पाने के लिए श्रीश का पाट करना आपके लिए बहुत ठीक रहेगा। इस प्रकार से यह है आज के मान अपना रासी फल। जी, तो आज अमने शुब मौरत को लेकर भी जाना और आश्रीफल भी सभी को पता चली आज का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है इसके साथ। आज आज जी हमारे इस खास कारिकर में जुड़ने के लिए आप बहुत बहुत अन्यवाद। जी, सादुबाद।